प्रिय मित्रों, आज हम हनुमान चालीसा की एक चौपाई बताएँगे जिसका नित्य प्रति जाप करने से आपको भयंकर बीमारियों से भी मुक्ति मिल सकती है। ऐसे श्री राम के परम भक्त हनुमान जी सबसे जल्दी प्रसन्न होने वाले देवताओं में से एक है। शास्त्रों के अनुसार माता सीता के वरदान के प्रभाव से बजरंग बली को अमर बताया गया है। ऐसा माना जाता है कि आज भी जहाँ रामचरितमानस, रामायण या सुंदरकांड का पाठ पूरी श्रद्धा एवं भक्ति से किया जाता है, वहाँ हनुमान जी अवश्य प्रकट होते हैं। उन्हें प्रसन्न करने के लिए बड़ी संख्या में श्रद्धालु हनुमान चालीसा का पाठ भी करते हैं। यदि कोई व्यक्ति पूरी हनुमान चालीसा का पाठ करने में असमर्थ रहता है तो वह अपनी मनोकामना के अनुसार केवल कुछ पंक्तियों का भी जप कर सकता है। तो आज एक पंक्ति आपको बताते हैं कि इस पंक्ति का जप करने से भयंकर बीमारियों से भी मुक्ति मिल सकती है। यदि कोई व्यक्ति किसी गंभीर बीमारी से पीड़ित है और दवाओं का भी असर नहीं हो रहा है तो उसे भक्ति के साथ हनुमान चालीसा या इस पंक्ति का जप करना चाहिए। तो पंक्ति क्या है कि लाए सजीवन लखन जियाए, श्री रघुबीर हर शिवर लाए। अगर इस पंक्ति का जाप कीजिएगा तो दवाओं का भी असर होना शुरू हो जाएगा और आपकी बीमारी धीरे धीरे ठीक होने लगेगी। इस चौपाई का अर्थ यह है कि रावण के पुत्र मेघनाद ने लक्ष्मण को मूर्छित कर दिया था। तब सभी औषधियों के प्रभाव से भी लक्ष्मण जी की चेतना नहीं लौटी थी। तब हनुमान जी संजीवनी औषधि लेकर आए और लक्ष्मण के प्राण बचाए। हनुमान जी के इस चमत्कार से श्री राम अति प्रसन्न हुए। तो बोलिए जय सिया राम, जय जय हनुमान।